नमस्कार बहुत स्वागत है आप सुभी का आपके साथ मैं पल्लवी रवींदर सिंग उदैपुर के गोगुंदा में दो तेंदुओं को पकड़ने के बाद पुशासन ने राहत किसासली थी लेकिन जिस तरीके से कुडाओ गाउं में एक बार फिर से पास साल की बच्ची को तेंदुओं ने अपना शुकार बनाया उसके बाद कहा जा सकता है कि तेंदुओं के आतंका अध्याय अभी खप्र नहीं हुआ युद्ध के एपिसेंटर बदल चुका है घज़ा के बाद इसराइल अब लेबनान पर नौन स्टॉप बंबारी कर रहा है धमागे ऐसे जिनकी गूंज डेल हजार किलोमिटर दूर इरान की राजधानी तहरान तक पहुँच रही है गेड़ हजार से ज्यादा हमले और एक ही दिन में साड़े पांच सो जान लेने वाले इसराइल के बंब खौफ बहुत ज्यादा है घुस्सा बहुत ज्यादा है और इसी वज़ा से अब इरान ने इसराइल के खिलाफ एक नई वार्णिंग जारी की है यह है एरान की राजधानी तहरान यहां सड़कों पर मिसाइल पहुँच चुकी है लग रहा है कि बस युद्ध का अईलान होना बाकी है और तहरान के इस इमारत पर लगा दिया है ऐसा पोस्टर जिसमें इसराइल के लिए एक मेसेज है पोस्टर में इसराइल के सैनिकों को दरी हुई हालत में भागते हुए दिखाये गया है और उपर फार्सी और इसराइल की भाषा हिब्रू में क्या लिखा है गोर से देखिए फार्सी में लिखा है अम उस जगा बतला लेंगे जहां तुमने सोचा भी नहीं होगा हिब्रू में लिका है शुरू तुमने किया खत्व हम करेंगे इस पोस्टर में इसराइली सैनिकों को खौफ में दिखा कर ये मेसेज देना सीदा इसराइल को चैलिंज है इसराइल को दराने वाला बयान एरान के राच्च पती मसूद पजिश्कियान ने संयुक्त राच्च में भी दिया है साल गुजश्च रईस जुम्हुर खत्मत कज़ार किशवरम अबराहीम रईसी अज़ हमीन सुखंगा बाश्मा सुखंग गुफ ओ दर राह खदमत पे मरदों अईरान शहीद शुखंगा बाच्च रूह शाद बाद मनीनक बराए अवल इन बार अज़ाएगाह रियास्त जुम्हूरी इसलामी अईरान बाश्मा सुखंग में गुए गज़ा में एक तालिस हजार से ज्यादा लोगों की मौत और लिबनान में एक दिन के अंदर 558 लाशे बिचाने के बाद इसराइल इस वक्त इरान के टार्गेट पर है हमास और हिजबुल्ला दोनों के साथ इरान खड़ा रहा है लेकिन अब इरान के तेवर और उसकी ताकत को परक्ने का सबसे एहम मौकम आना जा रहा है तेरान की सड़कों पर इसराइल से बदला लेने वाले पोस्टों में इसमाईल हानिया भी है आसिम सुलिमानी की भी तस्वीर है और इरान के सुप्रीम लीडर का ये पोस्टर देखिये जो एक बलिस्टिक मिसाइल के साइस का लगाये गया है यानि इसराइल को बलिस्टिक चैलेंज के साथ इरान बता रहा है कि वो किसका किसका बदला लेना चाहता है पहला बदला गाजा का है जहां एक तालिस हजार से ज्यादा लोग मारे जा चुके है दूसरा बदला यमन का है जो अमेरिका और बिटेन के साथ अब इसराइल के टार्गेट पर है तीसरा बदला लिबनान का है जहां इसराइल ने अपना घोशित युद्ध शुरू कर दिया है चौथा बदला इसमाईल हानिया का है जिसके अत्या इसराइली खूफिया एजनसी ने तहरान में की थी और पांचवा बदला एरान अपने जनरल कासिम सुलिमानी के मडर का लेना चाहता है जिन अमेरिका ने 2020 में बगदाद में ड्रोन अटाक करके मार डाला था तहरान की सड़कों पर मिसाइल के साथ जनरल कासिम सुलिमानी के तस्वीर इसका सबूत है इरान ने नेतनियाहू को गेंडने के लिए ऐसे हत्यार इसराइल के दुश्मनों को सप्लाई किये हुए हैं जिनमें न सिर्फ लिबनान का हिजबुल्ला है बलकि यमन का मिलीशिया हूती भी इरान की मिसाइलों से इसराइल को डराता रहा है हालकि हाल ही में यमन ने जिस मिसाइल से तलवीव के करीब हमला किया था उसका दावा है कि वो उसने खुद बनाई है लेकिन हूती और हिजबुल्ला के पास ऐसे बहुत से हतियार हैं जिन पर मेडिन इरान की चाप लगी हुई है इरान ने इस बार परेड में 23 बलिस्टिक मिसाइल दिखाई हैं इन में दो खैबर शिकन बलिस्टिक मिसाइल, दो फते मिसाइल, चार हज कासिम मिसाइल, दो कादिर एच मिसाइल, दो इमाद मिसाइल, तीन खुर्रम शहर मिसाइल, चार सेजिल मिसाइल और चार जिहाद मिसाइलों का प्रदर्शन किया गया ये मिसाइल दिखाकर इरान अब इसराइल में पोस्टर वाला खौप भणना चाहता है पोस्टर में इसराइली सेनिकों के डरे हुए चेहरे नेतन याहू तक भी पहुँचे होंगे इसमें कोई शक नहीं पोस्टर में फार्सी और हिब्रू दोनों भाशाओं में लिखा है कि बदला जरूर लिया जाएगा और इस युद्ध को इरान खत्म करेगा ये इरान की तरफ से बड़े हमले का सर्प्राइज माना जा रहा है इसमें कोई शक नहीं कि इरान की मिसाइल टिकनोलोजी से अमेरिका घबराया हुआ है यही वज़ा है कि अमेरिका, जर्मनी, ब्रिटेन और फ्रांस, नेटो के इंग चार देशों ने इरान पर नए प्रतिबंद लगाए है उनका अरोप है कि इरान ऐसी मिसाइले अब पुतिन को सप्लाई कर रहा है हालकि इरान और रूस दोनों ने इससे इंकार किया है अब इस परेड और पोस्टर दोनों के जरिये इरान बताना चाहता है कि उसका बदले वाला इरादा अटल है तेरान में वांटेड नेतिनाहू के पोस्टर लगे हुए है और दावा किया जा रहा है कि इससे वो दहशत में है क्यों दावा किया जा रहा इसको हमने आपको पैकेज में बताया आगे बढ़ेंगे खबरों में युक्रेन से युद्ध के बीच रूस के राश्पती पुतिन ने परमाणू ताकत बढ़ाने का ऐसा ऐलान किया न्यूज एजन्सी एफपी के हवाले से खबर है कि पुतिन ने रूस पर हवाई हमले करने वालों को परमाणू हत्यारों से जवाब देने का ऐलान किया है क्या कुछ ऐलान में कहा गया आप रिपोर्ट में समझ वे जिसका डर था वही हो गया पुतिन ने रूस की न्यूक्लिय डॉक्ट्रीन ही चेंज कर दी जी हाँ रूसी रास्टेपती व्लादिवीर पुतिन ने एक बार फिर से पशिमी देशों को परमाणू हत्यारों के इस्तिमाल की धंकी दी है पुतिन ने राजधानी मौस्को में बुद्भार को सुरुच्छा परिश्यत की इमरजेंसी बैठक उलाई थी इसी बैठक में पुतिन ने परमाणू हत्यारों के इस्तिमाल से जुड़े नियम और शर्ट बदलने का एलान किया अगर रूस के खिलाब मिसाईल या थी ड्रोन हमले हुए तो रूस परमाणू हत्यारों का इस्तिमाल कर सकता है अगर रूसी इलाके में बड़े पैमाने पर मिसाईल या ड्रोन हमला होता है जिससे देश की संब्रमूता पर गंबीर खत्रा हुआ तो रूस परमाणू हत्यारों का इस्तिमाल कर सकता है रूसी रास्चेबती ने ये भी कहा कि अगर कोई कैर परमाणू संब्रमाण देश की समर्थन से रूद पर हमला करता है तो इसे तोनों देशों की तरफ से किया गया हमला माना जाएगा उन्होंने कहा कि रूस के परमाणू हत्यार देश और उसके नादिन को भी स्रक्षा की सबसे बड़ी कारे सुनिये पुतिन का वो एलान जिसने पूरी दुनिया को खौफ से भर दिया है उन्होंने रедाद़िय बात रही हैं बाता है उन्होंने व्होंने बाता हैं प्रादिये विम्हों जाहा है प्रेदाब पुटिन के दिमाग में क्या चल रहा है उसे समझने के लिए को इस दिन पहले रूस से आई इन तबीरों को देखना जरूरी है रूस के परमाडू तेखाने में पहुचे पुटिन क्या नया आटम बम फिट करेंगे पुटिन बॉल बाट दी की तैयारी शुरू आखिर रूस के राश्चेपति ब्लादिमीर पुटिन के दिमाग में क्या चल रहा है क्योंकि रूस से आई इन तस्वीरों को देख कर पूरी दुनिया खौफ से खाप रही है ये तस्वीरे पुटिन के उस परमाडू तैखाने की है जिसमें दुनिया को भस्म करने वाला एटम बम रखा हुआ है और अब देखिये पुटिन को इस बम के पास लेका जाया जाता है जिससे फादर आफ आल बॉम कहा जाता है पुटिन के अधिकारी एक एक बात की जानकरी उन्हें दे रहे है फादर आफ आल बॉम को दिखाने के बाद पुटिन को परमाडू तैखाने की उच जगा पर ले जाया जाता है जिसकी तस्वीर दुनिया का कोई देश नहीं देखना चाता है जी हाँ पुटिन को अधिकारी परमाडू तैखाने की उच जगा पर ले जाते है जहाँ पर मश्रूम क्लाउट दिखता है किसी भी परमाडू हमले के बाद इसी तरह का मश्रूम क्लाउट उठता है और फिर कुछ देर में सब कुछ तहस नहस हो जाता है मश्रूम क्लाउट देखने के बाद पुटिन भाहर निकलते हैं और एक रेजिस्टर पर साइन कर देते हैं आखिर पुटिन के साइन के क्या माइने है पुटिन ने किस ओडर पर साइन किया है कुछ देशों ने इस वीडियो को देखने के बाद वर्ड वार थी का काउंडाउन भी शुरू कर दिया है क्योंकि सबी को पता है कि पुटिन के परमाडू बम के निशान पर कौन है पुटिन गुस्य से लाल है पुटिन के निशाने पर सुपर पावर अमेरिका का पावर सेंटर यानी वाइट हाउस आ चुका है पुटिन हर कीमत पर अब अमेरिका को घुटने पर लाना चाते हैं अपनी पौज के सामने पुटिन लगातार हुंकार भर रहे हैं और इस हुंकार की गुंज अमेरिका के वाइट हाउस से लेकर नैटो के चपपे चपपे पर पहुँच चुकी है पुतिन क्यों तिल मिलाए हुए है ये आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले देखिए वो तस्वीर जिसकी तयारी पुतिन भी कर चुके है पुतिन के गुस्ते का लेवल इस हद तक भढ़ चुका है कि रूस ने मिसाइलें सैट कर दी है और इन मिसाइलों का टिगर भी पुतिन के हाथ में पहुँच चुका है जैसे अमेरिकी रास्टेपती बाइडन का दिमाग रूस के आसपास ही खुनता है वैसे ही पुतिन के निशाने पर 24 घंटे सिर्फ वाइट हाउस रहता है पुतिन के दिमाग में सुपरबावर का पावर सेंटर वाइट हाउस पर हमले का ब्लूप्रिंट तयार है उनके दिमाग में वाइट हाउस पर हमले की एक बारी कड़ी फिट हो चुकी है और अगर अगर अमेरिका ने कोई भी चाल चली तो पुतिन को एटम बम का टिकर दवाने में देन नहीं लगेगी पुतिन के इस एटम हमले के बाद वाइट हाउस ही नहीं दुनिया का क्या होगा ये किसी को नहीं मालो अगर पुतिन ऐसा करते हैं तो खत्रा सिर्फ अमेरिका नहीं पूरी दुनिया पर है पुतिन के दिमाग में क्या चल रहा है? इसे जानने के लिए पुतिन के इस बयान को सुनना आपके लिए बहुत सरूरी है पुतिन का ये बयान अमेरिका ही नहीं पूरी तुनिया की तशा अधिशा तेह कर सकता है सुनिये पुतिन ने क्या कहा अमेरिका ने कहा कि साइट राज अमेरिका इन मिसाइलों की एपिसोडिक तैनाती करने की तैयारी में है जिसमें SM6, टॉम हॉक क्रूज मिसाइलें और हाइपर सोनिक हतियार शामिल होंगे जिनकी यूरोप में वर्तमान च्छमताओं की तुला में लंबी दूरी की च्छमता होगी पुतिन ने अमेरिका को जवाब देते हुए कहा कि अगर अमेरिका ने जर्मनी में लंबी दूरी की मिसाइलों को तैनात किया तो इसके जवाब में रूस भी मीडियम रेंज की परमाडू मिसाइलों का उत्पादन फिर से शुरू कर देगा यही नहीं, पुतिन ने ये भी कहा कि मिसाइलों के उत्पादन के साथ ही उनकी ऐसी जगों पर तैनाती की जाएगी जहांसे पश्चिम देशों पर दागी गई मिसाइलों का कोई भी निशाना चूकेगा नहीं कहा जा रहा है कि जब जिलेंस्की संहिक तुराष्ट में भाषण दे रहे थे तब ही पुतिन ने युकरेन के सबसे खतरनाक मोर्चे पर 42 मिसाइलों से हमला कर दिया जब जिलेंस्की ने नाटो से ऐसी गुहार लगाई है जिससे सुनकर बाइडन ने कहा है कि वो बेहद ही मजपूर हैं समझे आप रिपोर्ट में पुतिन के खिलाफ जिलेंस्की के सूपर इलेवन रूज को फोड़ेंगे तीन आटमी पावर पुतिन पर होगा आक्शन वर्ल्ड वार की टेंशन युकरेन रूज से अकेले युद्ध में जूज रहा है 943 दिन से चल रहे है युद्ध में अब तक युकरेन डटा हुआ है लेकिन अकेले ये जंग अब युकरेन पर बहुत भारी पड़ रही है जिलेंस्की कभी भी पुतिन के आगे सरेंडर कर सकते हैं ये बात प्रेजिडेंट जिलेंस्की ने लाउड औन किलियर अंदाज में कह दिये जिसके मायने है या तो पूरा युकरेन पुतिन के अबजे में होगा या पिर पश्चिमी देश और सूपर पावर अमेरिका युद्ध में युकरेन के साथ शामिल हो युएन में पुतिन आर्मी को पीटने का प्लान बना है जेलेंसकी पुतिन को हराने का रोड मैप प्रेजिडेंट जो बाइडन से शेयर कर रहे है उनके इस प्लान पर कई पश्चिमी देशों ने भरोसा भी जताया है संयुक्त राश्ट के मंच पर जो चल रहा है उससे भड़के पुतिन ने युक्रेन में कोहरा मचा दिया है जब युएन में जेलेंसकी पुतिन के खिलाब मोस्ट पावफुल गुड बनाने की अपील कर रहे थे तब रूस की सेनाय डोनेस्क और खारकीव को दहला रही थी प्रचंड मिसाइल अटैक से डोनेस्क में आधी राच से शुरू हुआ हाहाकार बुद्वार की सुबा तक चलता रहा पुतिन आर्मी ने बैटल ग्राउंड में बड़त बनानी फिर से शुरू कर दी है यूक्रेन के वुलेदार में रूस का जंडा कई जगा लहराने लगा है प्रचिमी डोनेस्क के उबालत में भी रूस यूक्रेन पर हावी हो चुका है डोनेस्क में मार खा रहे जेलन्सकी के सोल्जर्स ने कुर्सक में भीशन पलटवार शुरू किया है युक्रेन ने टॉरेट्स्क और वफचांस्क फ्रंट पर भी रूस को दहलाया है बुद्वार 25 सितंबर की सुबा रूस ने युक्रेन में S-300 से मिसाइल दागी है एंटी एरक्राफ्ट सिस्टम S-300 से रूस ने खारकीव और उडेसा में धमाके किये है पुतिन आर्मी ने ओडेसा में चार X-59 बाई 69 गाइड़ एविएशन मिसाइले भी दागी है रूस के फाइटर ड्रोन स्ट्राइक को नाकाम करते हुए युक्रेन ने 28 ड्रोन मार गिराए है जापरिजिया में रूस की गोलाबारी में युक्रेन के एक नागरिक की मौत हो गई और साथ से ज्यादा लोग जखमी है जापरिजिया टैक के बाद की ये भ्यानक तस्वीरे हैं जहां पूरी इमारत को रूस ने एरिस्ट्राइक में जमीदोस कर दिया प्रेजिडेंट जेलन्सकी अपनी लाचारगी बार-बार बया कर रहे हैं अमेरिका और पश्चिमी देशों को साफ साफ कह रहे हैं कि सर्फ हत्यारों की मदद से वो पुतिन से पार नहीं पा सकते हैं युक्रेन के सभी हत्यारों की काट रूस के पास है हाल ही में युद्ध में युक्रेन ने बड़ी संख्या में वेंपायर ड्रोन को उता रहा है जिसकी मदद से रोबोट डॉक्स से हमले का प्लैन भी काम्याब नहीं हो पा रहा है जेलिंस्की की सेना ने फ्रंट लाइन पर वेंपायर ड्रोन की मदद से रोबोट डॉक्स को घातक बनाने का प्लैन बनाया है जिसमें वेंपायर ड्रोन फ्रंट लाइन पर रोबोट डॉक्स कोट को सटीग हमला अंजाम देने में मदद पहुचाने के मिशन में लगे है रोबोट डॉक्स जमीन पर सीक्रेट धंग से काम करने वाला घातक हतियार है वेंपायर ड्रोन मुश्किल इलाकों में आसानी से दुश्मन के ठिकाने की पड़ताल भी करता है कैमरो और साइलेंट ऑपरेशन से लैस वेंपायर ड्रोन रियल टाइम डेटा टेलिकास्ट करता है हालकि वेंपायर ड्रोन से हमलावर रोबोट डॉक्स की डिलिवरी का फायदा भी युक्रेण को नहीं मिल रहा है युद्ध में जेलेंस्की के हत्यार कारगर साबित नहीं हो रहे है बैटल ग्राउंड में ढ़ाई साल से जंग लड़ रहे युक्रेण के जवानों का होसला भी जवाब देने लगा है ऐसे में जेलेंस्की ने अब सूपर पावर से सीधे युद्ध में दखल देने की डिमांड की है जेलेंस्की ने जो विक्टरी प्लान बनाया है उसकी पहली और सबसे जरूरी शर्त रूस के खिलाफ सभी महाशक्तियों को युद्ध में उतरने की मजबूरी को समझाया गया है यहां मत एक छोटी से ब्रेक का जल्द है जरूंगे